अलो फ्रेंड्स आपको सब्सक्राइब मेरे चनल बेस्ट टडी सेंड फॉर मेकनिकल इंजिनिंग पर आज को टॉपिक है वो है मीन डेविएशन फॉर इंडिविजुल सिरीज आज इस वीडियो में बताऊंगा कि मीन डेविशन इंडिविजुल सिरीज के लिए कैसे निकल मैं सबस्ट करके आफ्ठे मेरा भुमेन लेषन इंडियो मॉड उपस्ट का मास चना मॉड आए तो मैं निकालना पड़ेगा तो क्या लो में बताना भीम में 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 पर की चना मॉड नब में है मैंने तो निकाला है तो यह मैंने है वापस से वह लिए था उसको मैंने वापस से लिख दिया ठीक है अभी जो हमको निकालना है वह है तीक है डीकर्मेंट के अंदर अभी जो टीए का वे लास्त दिए एक ये हो जाएगी एक्स उसको और एक है वो एक क्या होगा वो मेंमीडियन मोय जो मिरमीन था engine था तो न तो 49 तो क्या करेंगे हम यह जो पहला माइनस ए मतलब छो екстलियों टीक है उसके फोर्टी five olho हट एक फूर्टी निकाल दी है उसके बाद मैंने का sum कर दिया है मतलब क्या 6 plus 4 plus 1 plus 5 plus 3 plus 7 plus 14 ठीक है तो जो total आया है sigma determined के नदर dA का वो आया है क्या 40 ठीक है उसके बाद जो formula होता है वो होता है sigma f dA upon sigma f अब यहाँ पर frequency तो कोई है नहीं तो हमारा formula क्या बन जाएगा simple sigma dA upon n ठीक है यहाँ पर sigma लगाना शायद मैं भूल गया था तो यह लिख देता हूं मैं sigma dA upon n ठीक है तो sigma dA हम नहीं निकाल लिया 40 अब n क्या है n मतलब किते element से मार पाज़े से हैं 1 2 3 4 5 6 7 साथ element है ठीक है तो यहाँ पर क्या बन जाएगा 40 divided by 7 तो उसकी value ऐगी 5.714 ठीक है तो हमारी mean deviation की value क्या गई 5.714 अब अगर हमको coefficient of mean deviation निकालना है तो उसका formula क्या होता है md मतलब mean deviation divided by mean median mode जो हमने निकाला हो तो यहाँ पर mean deviation का value आएथी 5.714 और mean की value आएथी 49 तो दोनों को divide करने पर value आए होई 0.116 तो thank you for watching this video